नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग रसायन विज्ञान यानी कि Chemistry के UPPCS 2012 से लेकर के 2019 तक के प्री और मेंस परीक्षाओं में पूछे गए सभी प्रश्नों को देखेंगे। ये आपके आने वाले एग्जाम UPPCS के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है इसमें आपका, निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है? तो ये आपका जो है UPPCS 2019 प्री एग्जाम में जो है पूछा गया है। इसका सही जो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी यहाँ से हो जाएगा, जिप्सम। जिप्सम एक खनिज है जिसमें सूक्ष्म तत्व गंधक एवं कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगला प्रश्न अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो एक तरफ आपका पदार्थ दिया गया, दूसरी तरफ उनका उपयोग कौन सुमेलित नहीं है, ये आपको जो है बताना है। तो इसका सही विकल्प जो हो जाएगा ऑप्शन ए दिया गया सिल्वर ब्रोमाइड कृत्रिम प्रकाश संश्लेषण। तो ये जो है आपका गलत है। सिल्वर ब्रोमाइड या फोटोग्राफी में उपयोगी एक तत्व है, तो ये ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं। बाकी सिल्वर आयोडाइड या कृत्रिम वर्षा के लिए उपयोगी है, लिथियम बाइकार्बोनेट या गठिया के उपचार में उपयोग किया जाता है, और दूधिया मैग्नीशिया ये आपका प्रति अम्ल है। तो ये ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं डी विकल्प पाश्चुरीकरण चाय दिया गया है, ये आपका सुमेलित नहीं है। पाश्चुरीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिससे दूध का निर्जमीकरण यानी कि रोगजनक सूक्ष्म जीवों को नष्ट किया जाता है, उसकी भंडारण क्षमता में सुधार किया जाता है, और इस प्रक्रिया की खोज फ्रांसीसी वैज्ञानिक लुई पाश्चर ने किया था। किसने? तो लुई पाश्चर ने किया था। तो आपका डी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। बाकी एलवणीकरण यह समुद्री जल हो जाएगा, प्रतिलोम परासरण पेयजल से, और विकृतीकरण यह जो है प्रोटीन। डी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक एक शाकनाशक का उदाहरण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोडियम क्लोरेट। शाकनाशी ऐसे रसायन होते हैं जिनका प्रयोग कृषि क्षेत्र में अवांछित खरपतवारों को नष्ट करने के लिए किया जाता है। इनका प्रमुख उदाहरण है आपका सोडियम क्लोरेट। तो ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए एवं सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो यहाँ जो है आप देख सकते हैं, तो मिलान करना है, तो चलिए देखते हैं। ये आपका दिया गया केवलार, तो केवलार हो जाएगा ये संश्लेषित क्या है, ये रेशा है, तो ये का हो जाएगा आपका दूसरा। उसके बाद टेक्साल दिया गया है, टेक्साल कैंसर रोधी एक दवा है यह, तो बी का हो जाएगा तीसरा। और जिंक फास्फाइड, ये आपका रोडेंट नासी है, तो सी का चौथा हो जाएगा। और नाइट्रोसेलुलोज ये आपका एक विस्फोटक है, तो डी का हो जाएगा पहला। दो तीन चार एक जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा। दो तीन चार एक आप देख सकते हैं विकल्प बी जो है यहाँ सही है। अगला प्रश्न है अब आपका कि निम्नलिखित पदार्थों को उनके पहली बार प्रयोगशाला में संश्लेषण के कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला आपका ब्लैक गोल्ड, दूसरा है फुलेरीन, तीसरा है ग्रेफीन, चौथा है केवलार। तो नीचे दिए गए कूट में से सही उत्तर चुनिए। तो चलिए जो है देखते हैं। सबसे पहला आपका दिया गया ब्लैक गोल्ड। तो ब्लैक गोल्ड को सबसे पहली बार प्रयोगशाला में कब संश्लेषित किया गया था? तो ये आपका 2019 में जो है इसे संश्लेषित किया गया था। फुलेरीन को जो है ये आपका फुलेरीन ये आपका 1985 में जो है इसे संश्लेषित किया गया था प्रयोगशाला में। और ग्रेफीन को जो है आपका 2004 में और केवलार को जो है 1964 में। तो कालक्रमानुसार जो है आपको यहाँ व्यवस्थित करना है। तो सबसे पहले जो है आप देख सकते हैं आपका हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ केवलार, तो यानी कि चार, फिर जो है आपका हो जाएगा उन्नीस सौ पचासी फुलेरीन, उसके दो, फिर जो है आपका हो जाएगा आपका 2004 ग्रेफीन, उसके बाद लास्ट में हो जाएगा आपका ब्लैक गोल्ड 2019, एक चार दो तीन एक, चार दो तीन एक जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं विकल्प बी जो है सही है, चार दो तीन एक। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ प्रोटीन नहीं है? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कपास। कपास एक मुलायम रोएदार स्टेपल रेशा होता है जो कि कपास के पीछे के बीजों के चारों ओर एक संरक्षण आवरण में विकसित होता है। यह लगभग पूरी तरह सेलुलोज का बना होता है, जैसे आपका केस, बाल, लूता रेशम, स्पाइडर सिल्क और खुर, मुख्यतः ये सब जो है आपका प्रोटीन के बने होते हैं। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित तत्वों में कौन अर्धचालक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिलिकॉन। कुछ पदार्थ जो ऐसे हैं जिनकी वैद्युत चालकता अचालकों की अपेक्षा बहुत अधिक परंतु चालकों की अपेक्षा बहुत कम होती है, इन्हें अर्धचालक यानी कि सेमी कंडक्टर कहते हैं, जैसे कि आपका सिलिकॉन हो जाएगा और जर्मेनियम। तो दोनों ही जो है क्या है, जर्मेनियम, दोनों ही क्या है आपका, तो अर्धचालक यानी कि सेमी कंडक्टर हैं। बी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न अब आपका, ग्रेफीन होता है, तो यह आपका कार्बन का नैनो प्रतिरूप है। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। ग्रेफीन एक अणु की मोटाई वाली सामान्य कार्बन की एक पतली परत है जिसके नैनो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण अनुप्रयोग है। बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा एक पदार्थ प्राकृतिक बहुलक है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रेशम। ऊन, रेशम, चमड़ा ये सभी क्या हैं? तो प्राकृतिक बहुलक हैं। तो यहाँ रेशम दिया गया है, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न अब आपका यूरिया है, तो यह एक नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है, यानी कि विकल्प ए जो है यहाँ सही हो जाएगा। यूरिया एक कार्बनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र जो होता है वह होता है सी ओ एन एच टू और टू। तो इसका यह रासायनिक सूत्र होता है। यूरिया में लगभग छियालीस दशमलव सात प्रतिशत नाइट्रोजन और एमाइड के रूप में उपस्थित होता है और कार्बनिक रसायन के क्षेत्र में इसे कार्बामाइड भी कहा जाता है। तो ये विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, एलपीजी सिलेंडर के रिसाव से उत्पन्न दुर्गंध निम्नलिखित में से किसकी होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से हो जाएगा यहाँ इथाइल मरकैप्टन की। तरलीकृत पेट्रोलियम गैस, एलपीजी का जो है फुल फॉर्म होता है लिक्विड पेट्रोलियम गैस, हाइड्रोकार्बन गैसों का एक ज्वलनशील मिश्रण है जिसे ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। एलपीजी मुख्यतः ब्यूटेन एवं प्रोपेन, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। एलपीजी जो है मुख्यतः ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण है और एलपीजी सामान्यतः एक गंधहीन गैसीय उत्पाद है। हालांकि इसके रिसाव की पहचान के लिए जो है इसमें कुछ दुर्गंध युक्त पदार्थ जैसे कि आपका इथाइल मरकैप्टन ये मिलाया जाता है। तो यही आपसे पूछा गया है, डी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न अब आपका, न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदक और प्रशीतक दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ कौन सा है? ये आपका जो है 2016 UPPCS प्री में जो है पूछा गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारी पानी। भारी जल हाइड्रोजन के समस्थानिक ड्यूटेरियम का ऑक्साइड है। इसका प्रयोग जो है परमाणु ऊर्जा संयंत्रों में मंदक व शीतलक दोनों ही रूप में किया जाता है। इसको जो है डी टू ओ भी कहा जाता है, तो ये याद रखिएगा। बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न अब आपका, प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं, तो ये आपका सौर सेल होता है, ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। सौर सेल या प्रकाश वोल्टीय सेल एक विद्युतीय उपकरण है जो कि प्रकाश वोल्टीय प्रभाव द्वारा प्रकाश ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में यह बदल देता है। अगला क्वेश्चन अब आपका, हाल ही में खोजी गई विश्व की सबसे महंगी धातु कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से होगा यहाँ एंडोहेड्रल फुलरीन जो है हाल ही में खोजी गई विश्व की सबसे महंगी धातु है। ए विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा। इस पदार्थ का उपयोग जो है छोटी और वहनीय परमाणु घड़ी के निर्माण जैसे कि आपका जीपीएस दिशा सूचक युक्त चालक रहित कारों के निर्माण में किया जा सकेगा और जिसकी सटीकता एक मिलीमीटर होगी। तो ये विकल्प जो है यहाँ सही है। अगला प्रश्न अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अर्धचालक है यानी कि सेमीकंडक्टर है? तो इसके पहले भी हम जो है बताए हैं कि सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों क्या हैं, सेमीकंडक्टर यानी कि अर्धचालक हैं। तो यहाँ जर्मेनियम दिया गया आपका, डी विकल्प सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न अब आपका, बॉक्साइट अयस्क है किसका? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एल्यूमिनियम का। बॉक्साइट यह एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क है जो कि एल्यूमिनियम के जलयोजित ऑक्साइड के रूप में यह पाया जाता है। तो बी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका, कांसा मिश्रित धातु यानी कि एलॉय है किसका? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तांबा और टिन का। कांसा जो है किसका मिश्रित धातु है? तो तांबा और टिन का मिश्रित धातु है। ए विकल्प जो है सही है यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रेयान यहाँ दिया गया है रूपांतरित स्टार्च। ये आपका जो है गलत है। रेयान यह पुनर्जीवित सेलुलोज से निर्मित एक तंतु यानी कि ये फाइबर है। तो बी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है। बाकी ऊन एक प्रोटीन है, रबर एक प्राकृतिक बहुलक है और फुलरीन जो है ये कार्बन का एक अपर रूप है। तो बी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है आपका, सी एफ एल का पूर्ण रूप क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A compact fluorescent lamp जो है सी एफ एल का फुल फॉर्म होता है। ए विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित विद्युत अपघटियों के विलयन में से किसको कार की बैटरी में प्रयोग किया जाता है? तो सेम क्वेश्चन जो है का ये आपका आर ओ ए आर ओ में जो है पूछा गया था। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सल्फ्यूरिक अम्ल। कार की बैटरी में जो है कौन से अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। H two S O four इसे कहा जाता है, H two S O four. तो ए सी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है आपका, सी एन जी है तो ये आपका compressed natural gas. C N G का फुल फॉर्म जो होता है वह कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। कंप्रेस्ड नेचुरल गैस अर्थात संपीड़ित प्राकृतिक गैस। यह मानक वायुमंडलीय दाब पर प्राकृतिक गैस जितना आयतन घेरता है और उसके एक प्रतिशत से भी कम आयतन तक प्राकृतिक गैस को संपीड़ित कर सी एन जी का उत्पादन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित बहुलकों में से किसका उपयोग न चिपकने वाली कड़ाही के निर्माण में किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टेफ्लॉन का। पॉली टेट्राफ्लोरोएथिलीन P T F E को आमतौर पर टेफ्लॉन के नाम से जो है जाना जाता है। पी टी एफ ई को आमतौर पर क्या नाम से जाना जाता है? तो टेफ्लॉन के नाम से जाना जाता है। और पी टी एफ ई एक ठोस फ्लोरोकार्बन है, यह विशेषतः बर्तनों पर न चिपकने वाली सतह के रूप में उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न अब आपका, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ खिड़की बनाने में उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से होगा यहाँ पॉलीकार्बोनेट का। बुलेट प्रूफ खिड़की के निर्माण में पॉलीकार्बोनेट नामक बहुलक का प्रयोग होता है। तो ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ।
अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन एक विस्फोटक पदार्थ नहीं है? इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नाइट्रोक्लोरोफार्म, यह विस्फोटक पदार्थ नहीं है। इसको C C L three N O two कहा जाता है। का प्रयोग निश्चेतक के रूप में ऑपरेशन के पूर्व मरीज को बेहोश करने में किया जाता है। और यहाँ बाकी जो है ट्राईनाइट्रोटालुइन, इसको टी एन टी कहा जाता है, डाईनाइट्रोग्लिसरीन और साइक्लोट्राइमेथिलीन ट्राईनाइट्रामीन, ये सभी क्या हैं तो विस्फोटक पदार्थ हैं। तो यहाँ जो है नाइट्रोक्लोरोफार्म ये आपका निश्चेतक के रूप में प्रयोग किया जाता है, यानी बेहोश करने के लिए उपयोग किया जाता है। डी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है आपका, पीने के पानी को शुद्ध करने के लिए निम्नांकित गैसों में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्लोरीन का। पेयजल को जीवाणु रहित करने के लिए क्लोरीन गैस एवं ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ आपका क्लोरीन दिया रहे या फिर ब्लीचिंग पाउडर, दोनों ही जो है सही हो जाएगा। बी विकल्प जो है यहाँ सही है आपका। अगला प्रश्न है आपका, सामान्य ताप पर निम्नलिखित में से कौन सा तत्व द्रव के रूप में पाया जाता है? तो यहाँ से जो है आपका 2017 मेंस में जो है पूछे गए प्रश्न है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ ब्रोमीन। ब्रोमीन एक तत्व है, इसका परमाणु क्रमांक होता है 35। यह जो है हैलोजन समूह का तीसरा सबसे हल्का तत्व है। यह कमरे के सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में रहता है और इसका गलनांक जो होता है सेवन पॉइंट जो है टू डिग्री सेल्सियस तथा क्वथनांक जो होता है अंठावन पॉइंट एट डिग्री जो है सेल्सियस होता है। तो आपका सी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा, ब्रोमीन। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस तत्व को मिट्टी के तेल में सुरक्षित रखा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोडियम। सोडियम जो है वायु में बहुत क्रियाशील हो जाता है, इसलिए इसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है। तो ये विकल्प जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किन बहुलकों का उपयोग बुलेट प्रूफ वस्तुओं को बनाने में किया जाता है? आपका पहला दिया गया है केवलार, दूसरा है ग्लिप्टॉल, तीसरा है लेक्सान। तो नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी से होगा एक और तीन, यानी कि केवलार और लेक्सान का प्रयोग जो है बुलेट प्रूफ वस्तुओं के निर्माण के लिए जो है किया जाता है। तो सी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं। पहला आपका दिया गया है कृत्रिम रूप से फलों का पकाया जाना, तो यह जो है एथिलीन हो जाएगा, ए का तीसरा हो जाएगा। और baking soda, baking soda sodium bicarbonate कहलाता है, सोडियम बाइकार्बोनेट बी का हो जाएगा चौथा। और शीतल पेय ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड कहलाता है, तो सी का हो जाएगा पहला। और क्वार्टर जो है ये आपका सोडियम सिलिकेट, डी का हो जाएगा दूसरा। तीन चार एक दो जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा आपका। तो आप देख सकते हैं तीन चार एक दो, यानी कि विकल्प बी जो है सही हो जाएगा यहाँ।
दोस्तों, अनअकैडमी जो है UPPSC R O R O mains के लिए एक प्रैक्टिस बैच लॉन्च कर रहा है, जो कि 22 दिसंबर 2020 को आपको पता है R O R O mains प्रस्तावित है। यह बैच आपको अपना सर्वश्रेष्ठ देने में काफ़ी हेल्प करेगा। इसमें आपको अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर्स द्वारा मॉक टेस्ट और डाउट सेशन के साथ लाइव मार्गदर्शन प्रदान किए जाएंगे। यह बैच आपका 12 अक्टूबर 2020 से जो है स्टार्ट हो रहा है। तो जो लोग भी जो है मेंस की तैयारी करना चाहते हैं जुड़ सकते हैं। उसके लिए आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप सबसे पहले इंस्टॉल करना होगा, उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा, फिर जो है आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, एक महीने, दो महीने, तीन महीने जो भी है। उसके लिए आप यदि हमारा रेफरल कोड यूज करते हैं Examlearner, आप उसके लिए जो है कैपिटल लेटर में लिखिएगा Examlearner, एक ही साथ लिखिएगा आप, तो आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। कोई भी जो है आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं अनअकैडमी पर, यदि ये you, code use करते हैं आप Examlearner, तो आपको दस प्रतिशत की छूट मिल जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में जो है बाकी लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ से भी जो है देख सकते हैं। अगला प्रश्न है अब आपका, नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा एक युग्म सुमेलित नहीं है? तो यहाँ जो है आपका डी ऑप्शन दिया गया है, फुलेरीन फ्लोरीन युक्त कार्बनिक यौगिक है, ये आपका जो है सुमेलित नहीं है। फुलेरीन या कार्बन का अणु है जो कि एक विशेष संरचना के लिए होता है। पहले फुलेरीन अणु का निर्माण वर्ष उन्नीस सौ पचासी में बकमिनिस्टर फुलरीन, जिसको सी सिक्सटी, सी सिक्सटी नाम से जो है किया गया था, जबकि फ्लोरीन जिसका एफ परमाणु क्रमांक नाइन होता है एक रासायनिक तत्व है। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन सुमेलित नहीं है। बाकी सूखी बर्फ जो है यह ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है, सेविन या कीटनाशक है, और टेफ्लॉन जो है एक फ्लू फ्लोरीन युक्त बहुलक है। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ सही हो जाएगा आपका, सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित धातुओं में से कौन स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सही हो जाएगा यहाँ सोना। धातुओं में सोना यानी कि गोल्ड की रासायनिक सक्रियता सबसे कम होती है, जिसके कारण यह स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। तो बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, गैसोहाल एक मिश्रण है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गैसोलीन और एथेनॉल का। गैसोहाल या गैसोलीन और एथेनॉल का एक मिश्रण है जिसमें एक भाग एनहाइड्रस एथेनॉल जिसको एथिल अल्कोहल कहा जाता है और नौ भाग जो है गैसोलीन यानी कि पेट्रोल का होता है। तो बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है अब आपका कि अधोलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा यहाँ आपका दिया गया है फ्लोरीन जो है, फुलेरीन दिया गया है फ्लोरीन युक्त बहुलक। तो फुलेरीन यह कार्बन का एक उपयोगी अपर रूप है। इसकी खोज उन्नीस सौ पचासी में प्रोफेसर आर ई इस्माइली और सर हैरोल्ड डब्ल्यू क्रोटो एवं रॉबर्ट एफ कर्ल के द्वारा की गई थी, जिसके लिए इन्हें वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। और फुलेरीन का सबसे साधारण रूप बकमिनिस्टर फुलेरीन है। यह एक रवेदार बहु बहुरूप है जिसका प्रत्येक अणु साठ कार्बन परमाणुओं का गोलाकार समूह होता है।
तो यहाँ जो है डी ऑप्शन आपका सुमेलित नहीं है। बाकी पायरीन जो है अग्निशामक के रूप में प्रयोग होता है, सल्फर डाइऑक्साइड अम्ल वर्षा के रूप में और फ्रियान जो है प्रशीतक के रूप में उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन अब आपका, वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी निकेल का। निकेल जिसको एनआई कहा जाता है, उत्प्रेरक की उपस्थिति में गर्म वनस्पति तेलों के साथ हाइड्रोजन वसा बनाती है। यह क्रिया तेलों या तेलों को जो है हाइड्रोजनीकरण कहलाता है और वनस्पति तेलों से वनस्पति घी हाइड्रोजनीकरण द्वारा बनाया जाता है आपका। तो डी ऑप्शन जो है, सॉरी सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ कि वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण में निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग किया जाता है? तो निकेल का उपयोग किया जाता है, सी विकल्प सही है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा रंग सोडियम क्रोमेट द्वारा आपूर्त होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लाल रंग। लाल रंग या सोडियम क्रोमेट द्वारा आपूर्त होता है, तो बी विकल्प सही है यहाँ। अगला क्वेश्चन है, आरडीएक्स आविष्कृत हुआ था, यानी कि आरडीएक्स किसके द्वारा जो है खोजा गया था? इसका सही आंसर हो जाएगा तो डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ हैनिंग के द्वारा। आरडीएक्स अनुसंधान विभाग विस्फोटक या रॉयल विध्वंस विस्फोटक, इसका आरडीएक्स का फुल फॉर्म जो होता है रिसर्च डिपार्टमेंट एक्सप्लोसिव या फिर जो है इसे रॉयल डिमोलिशन एक्सप्लोसिव भी कहा जाता है। इसे औपचारिक रूप से जो है साइक्लोट्राइमेथिलीन ट्राइनाइट्रामीन या फिर साइक्लोनाइट भी कहा जाता है। यह एक शक्तिशाली विस्फोटक है जिसकी खोज जर्मनी के जर्मनी के जो जर्मनी के चार्ज फ्रेडरिक हैनिंग के द्वारा किया गया था। इनका पूरा नाम क्या था? तो फ्रेडरिक हैनिंग इनका पूरा नाम था। कहाँ के वैज्ञानिक थे? तो जर्मनी के थे। तो डी विकल्प जो है यहाँ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित तत्वों में से कौन जब वायु तथा अंधेरे में रखा जाता है तो स्वतः दीप्त हो उठता है? तो वह आपका श्वेत फास्फोरस, बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अंधेरे में सफ़ेद फास्फोरस को वायु में रखने पर उसमें से पीला हरा प्रकाश उत्सर्जित होता है और सफ़ेद धूम्र बनते हैं, जिनकी गंध लहसुन जैसी होती है। और सफ़ेद फास्फोरस इस सफ़ेद फास्फोरस की इस दीप्ति को रासायनिक संदीप्ति कहते हैं। और वायु से बचाने के लिए सफ़ेद फास्फोरस को जल में रखा जाता है, क्योंकि साधारण ताप पर वायु में यह स्वतः जलने लगता है। तो बी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न अब आपका, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सर्वाधिक यौगिक निर्माण करता है? तो यह आपका कार्बन, बी विकल्प जो है सही हो जाएगा। सर्वाधिक यौगिक निर्माण करने की क्षमता जो है वह कार्बन में होता है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस एक महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन है। यह आसानी से जलती है और अधिक मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न करता है। इसमें मुख्य रूप से मीथेन लगभग 95% होता है तथा छोटी तथा जो है छोड़ थोड़ी मात्राओं में इसमें एथेन, प्रोपेन आदि गैसें भी पाया जाता है। तो डी विकल्प यहाँ से होगा प्राकृतिक गैस।
अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सर्वाधिक मजबूत होता है? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से होगा यहाँ ग्रेफीन। आपसे पूछा गया है कि कौन सा पदार्थ जो है सर्वाधिक मजबूत होता है, तो इन ऑप्शन में जो दिया गया है ग्रेफीन जो है, इसमें ग्रेफीन एक अणु की मोटाई वाली सामान्य कार्बन की एक पतली परत है जो कि विलक्षण गुण प्रदर्शित करती है। इसकी खोज मैनचेस्टर विश्वविद्यालय में कार्यरत दो वैज्ञानिकों आंद्रे जिम और कोंस्टांटिन नोवोसेलोव ने वर्ष 2000 में की थी। तो यहाँ जो है आपका डी विकल्प से हो जाएगा, सर्वाधिक मजबूत होता है वह ग्रेफीन। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से होगा यहाँ जिंक ऑक्साइड का। जिंक ऑक्साइड का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है। वस्तुओं को चमकीला बनाने में इस्तेमाल होने वाले अन्य ऑक्साइड जैसे आपका सिलिकॉन है, silicon dioxide, aluminium oxide, barium oxide और सोडियम ऑक्साइड। तो इसमें आपका जिंक ऑक्साइड जो है दिया गया है, डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, फोटोग्राफी की प्लेट पर निम्नलिखित में से किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिल्वर ब्रोमाइड का। फोटोग्राफी की प्लेट पर सिल्वर, सिल्वर ब्रोमाइड की परत चढ़ाई जाती है। अगला प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित में से किस यौगिक का उपयोग अग्निरोधक कपड़ा बनाने में किया जाता है? तो यहाँ एल्यूमिनियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अग्निरोधक कपड़ा बनाने में एल्यूमिनियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है? तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन डी नाइलॉन। ऊन हो गया आपका, रेशम हो गया, उसके बाद चमड़ा, ये सभी जो है प्राकृतिक बहुलक हैं, परंतु यहाँ नाइलॉन दिया गया है, एक प्राकृतिक बहुलक नहीं है, तो डी विकल्प सही हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक विस्फोटक नहीं है? तो यहाँ जो सही हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया, नाइट्रोक्लोरोफार्म। नाइट्रोक्लोरोफार्म का प्रयोग जो है निश्चेतक के रूप में ऑपरेशन के पूर्व जो है मरीज को बेहोश करने के लिए किया जाता है यहाँ। बाकी T N G, T N T और पोटेशियम क्लोरेट ये सभी क्या हैं तो विस्फोटक हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से किसको वुड स्पिरिट भी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मेथिल एल्कोहल को। मेथेनॉल या मेथिल एल्कोहल को वुड स्पिरिट के नाम से भी जाना जाता है, तो ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन केवल कार्बन से बना हुआ है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ से हो जाएगा ग्रेफीन। ग्रेफीन कार्बन का एक द्विआयामी अपर रूप है, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में उपयोग किया जाता है?
तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी से होगा यहाँ पॉलीएमाइड। बुलेट प्रूफ जैकेट के निर्माण में पॉली पैराफेनिलीन टेरेफ्थैलेमाइड, जिसको पॉलीएमाइड कहा जाता है, नामक बहुलक प्रयोग होता है। यह एक सिंथेटिक फाइबर है। इसका ब्रांड नाम जो है वह केवलर है। क्या है ब्रांड नाम? तो केवलर है इसका। बी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, प्रकृति में सर्वाधिक प्रचुरता से पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो यह है सेलुलोज। डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। सेलुलोज पृथ्वी पर सबसे अधिक पाया जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। यह एक पॉलीसैकेराइड है। डी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में आने वाला एक्वारेजिया निम्नलिखित को मिलाकर बनाया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, नाइट्रिक अम्ल तथा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को मिलाकर एक्वारेजिया बनाया जाता है। बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। एक्वारेजिया या फिर जो है इसे अम्लराज भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा, अम्लराज यह नाइट्रिक अम्ल और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को मिला करके बनाया जाता है। अगला प्रश्न है आपका, कार्बन की मात्रा अधिकतम होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ढलवा लौह में। ढलवा लौह में कार्बन की मात्रा लगभग 3.5 से लेके 4.5 परसेंट तक जो है होता है। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सामान्य तापमान पर द्रव अवस्था में है? तो यह आपका पारा, सी विकल्प जो है सही हो जाएगा। पारा चांदी जैसी सफ़ेद और चमकीली धातु है। यह साधारणतः पर द्रव अवस्था में विद्यमान रहता है। यह ऊष्मा एवं विद्युत का सुचालक होता है, जबकि यहाँ दिया गया है लेड, निकेल और टीन, ये सभी जो है ठोस अवस्था में पाए जाते हैं। तो सी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सूखा बर्फ कहलाता है? तो आप सबको पता होगा ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। कई बार जो है ये पूछा गया, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ या फिर शुष्क हिम कहा जाता है। यह गर्म करने पर सीधे ही गैस में परिवर्तित हो जाता है। इसका उपयोग आइसक्रीम के निर्माण में तथा प्रभावकारी शीतलक के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न है आपका, गोताखोरों के सांस लेने संबंधी क्रिया में उपयोग की जाने वाली गैसें कौन सी हैं? तो वह आपका ऑक्सीजन और हीलियम, बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण गहरे समूहों में जो है गोताखोरों द्वारा वायु के स्थान पर सांस लेने के लिए प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अधिक दाब पर हीलियम रक्त में कम विलेय होता है। हालांकि विभिन्न परिस्थितियों में गोताखोरों द्वारा ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तथा हीलियम का भी उपयोग किया जाता है। तो यहाँ जो है आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपका कि खारे पानी को शुद्ध पानी में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को कहते हैं, तो ये आपका उत्क्रम परासरण कहलाता है। डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। खारे पानी को शुद्ध पानी में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को उत्क्रम परासरण कहते हैं। डी विकल्प जो है सही हो जाएगा यहाँ। अगला प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा में प्रयोग होता है? तो ये भी जो है कई बार पूछा गया है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से होगा सिल्वर आयोडाइड। सिल्वर आयोडाइड का उपयोग जो है कृत्रिम वर्षा के लिए जो है किया जाता है यहाँ, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न अब आपका सूची वन को सूची टू के साथ मिलान करना है और कूट के माध्यम से बताना है कि कौन सा ऑप्शन जो है सही हो जाएगा यहाँ। तो चलिए देखते हैं। पहला दिया गया है आपका फ्रेयान। फ्रेयान जो है ये प्रशीतक के रूप में उपयोग किया जाता है, तो ये का हो जाएगा दूसरा। उसके बाद बी है टेट्रा एथिल लेड, इसका उपयोग एंटी नॉक एजेंट के रूप में किया जाता है, तो बी का हो जाएगा आपका पहला। और सी है बेंजीन हेक्साक्लोराइड, इसका उपयोग कीटनाशी के रूप में किया जाता है, सी का चौथा हो जाएगा। और कार्बन टेट्राक्लोराइड का उपयोग अग्निशामक के रूप में किया जाता है, डी का हो जाएगा तीसरा। दो एक चार तीन जिस ऑप्शन में होगा वह सही हो जाएगा। दो एक चार तीन आप देख सकते हैं विकल्प डी जो है यहाँ सही है। अगला प्रश्न अब आपका, अंगुलियों के निशानों की बहुरंगी सतह पर उभारने यानी कि डेवलप करने हेतु निम्न में से क्या प्रयुक्त होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सही होगा यहाँ, फ्लोरेसेंट फ्लोरेसेंट पाउडर। अंगुलियों के निशान को बहुरंगी सतह पर उभारने हेतु फ्लोरोसेंट पाउडर का प्रयोग किया जाता है, तो डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, लिक्विड पेट्रोलियम गैस यानी कि एलपीजी के मुख्य अवयव कौन से हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी से होगा ईथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चांदी। चांदी जो है विद्युत का सबसे अच्छा चालक माना जाता है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसे चूहा विष के रूप में प्रयोग किया जाता है, यानी कि चूहा मारने के दवा के रूप में प्रयोग किया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से हो गया जिंक फास्फाइड। चूहों को मारने के लिए विष के रूप में पोटेशियम साइनाइड या फिर जिंक फास्फाइड नामक रसायन का प्रयोग किया जाता है। तो आपका जो है ऑप्शन में यदि रहे पोटेशियम, पोटेशियम साइनाइड या फिर जो है जिंक फास्फाइड, दोनों ही जो है सही होगा। तो यहाँ आपका जिंक फास्फाइड दिया गया है, डी विकल्प जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न अब आपका, निम्नलिखित अम्लों में से किसको बेकिंग पाउडर के निर्माण में उपयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही होगा, टार्टरिक अम्ल का। टार्टरिक अम्ल का प्रयोग बेकिंग पाउडर के निर्माण में किया जाता है, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मिश्र धातुओं में से किसके अमलगम, किसे जो है अमलगम कहते हैं? तो यह है पारा और जस्ता, सी विकल्प सही हो जाएगा यहाँ। जब पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनाता है तो उसे अमलगम कहा जाता है, सी विकल्प यहाँ सही हो जाएगा। तो दोस्तों जो है ये था आपका UPPCS 2012 से लेकर के 2019 तक के प्री और मेंस परीक्षाओं में पूछे गए सभी प्रश्न। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिलता रहे। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों जो है आप टेलीग्राम यदि सर्च करने पे जो है लिंक नहीं ओपन होता है तो आप एक साथ जो है Examlearner एक साथ लिखेंगे E X A M L E A R N E R, कोई भी स्पेस जो है आप बीच में मत दीजिएगा, सर्च कीजिएगा, आपका जो है टेलीग्राम पे चैनल जो है आ जाएगा, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो और दोस्तों जो है Unacademy पर UPPSC 2021 का फाउंडेशन कोर्स बैच स्टार्ट हो गया है 16 सितंबर से। तो जो लोग भी जो है Unacademy से जुड़कर UPPSC की तैयारी करना चाहते हैं वह उनके लिए जो है प्रत्येक बुधवार को UPPSC के टॉप एजुकेटर्स द्वारा नया बैच जो है स्टार्ट किया जाता है। तो यदि आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना होगा। लर्निंग ऐप इंस्टॉल करने के बाद आपको लॉगिन करना होगा मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी के थ्रू। उसके बाद आपको सब्सक्रिप्शन लेना है। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है तो आप ये रेफरल कोड यूज कीजिएगा Examlearner. Examlearner यदि आप रेफरल कोड यूज करते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। कोई भी बैच का सब्सक्रिप्शन आप लेते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा वहाँ। तो ये कोड जो है यूज ज़रूर कीजिएगा आप लोग। और डिस्क्रिप्शन में भी जो है आपको लिंक भी दिया गया है, वहाँ से भी जो आकर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।